तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखते हैं। इसमें कहते हैं object of mass eight K G, ये जो ऑब्जेक्ट है वो एट के जी का मास है यहाँ पे, और एक वॉल से हैंग है, ठीक है। तो ये एट के जी वाला मतलब है, इसे हैंग है, that is eighty newton, तो फोर्स इधर लग रहा होगा। Eight K G hang from the C D, तो सी डी ये पूरा वॉल है, this is the C D rod है। अब रॉड का जो मास है, इस रॉड का मास है वो टू के जी है, टू के जी मतलब ट्वेंटी न्यूटन फोर्स अर्थ लगा रही होगी। इसका रॉड का जो लेंथ है वो वन मीटर है, वन मीटर मतलब हंड्रेड सेंटीमीटर, ठीक है। तो अगर ये है पूरा hundred centimetre, support find the cable in equilibrium, सब कुछ इक्विलिब्रियम है। तो ये जो सपोर्टिंग केबल है इसमें टेंशन की कैलकुलेशन निकालनी है। तो इस डायग्राम को दोबारा मैं यहाँ बनाता हूँ। तो ये कुछ नहीं है, ये वॉल है और इस वॉल से तुम देखोगे एक रॉड है और इस रॉड से इस रॉड पे कौन कौन से जो पॉइंट सी है, तो मैं सी पॉइंट पे या किसी भी पॉइंट पे जो टॉर्क होगा वो तो जीरो होगा, तो यहाँ लगेगा अस्सी न्यूटन लगेगा, ठीक है। और इसके जो मिड पॉइंट है, मिड पॉइंट, उस मिड पॉइंट पर ग्रेविटी अर्थ लगाएगी कितनी, ट्वेंटी न्यूटन वेट एम जी, और यहाँ से सिक्सटी पर स्ट्रिंग अटैच है। तो ये जो पॉइंट है यहाँ पे, तो यहाँ से जो टेंशन है स्ट्रिंग में टेंशन, उसको मैं दूसरे कलर से बनाता हूँ तो मैं ज़्यादा फील आएगा। तो यहाँ पे तुम देखोगे तो यहाँ पे ये जो स्ट्रिंग अटैच है, स्ट्रिंग में टेंशन है यहाँ पे, तो इस स्ट्रिंग में जो टेंशन टी है, तो ये जो टेंशन टी है वो यहाँ से बेसिकली थर्टी डिग्री पे लग रही है। तो उस टेंशन के दो कंपोनेंट होंगे, एक होगा टी कॉस थर्टी और एक जाएगा वर्टिकली अपवर्ड जिसका नाम मैं रखूँ टी साइन थर्टी, ठीक है। और what ever यहाँ पर जो भी नॉर्मल आएगा एन एक्स और एन वाई, what ever जो भी लिख लो, ठीक है, ये वाला। तो कुल मिला के ये जो ये मिड पॉइंट है, that is ये पॉइंट बी है और ये पॉइंट बेसिकली डी है और ये पॉइंट सी है और ये मिड पॉइंट है। और ये कितना है, ये फिफ्टी सेंटीमीटर हो जाएगा, समझ में आ रहा है। और ये पहले से ही दिया हुआ है sixty centimetre. This distance is, जहाँ पर स्ट्रिंग अटैच है और this distance is already sixty और ये ऑलरेडी हंड्रेड सेंटीमीटर है, ये वाला हंड्रेड सेंटीमीटर, ठीक है। तो कुल मिला के देखो मुझे सी पॉइंट पे टॉर्क ले लेना है, torque at the point C, तो torque at the point C is equal to zero या एनी पॉइंट के अबाउट, एनी पॉइंट पर टॉर्क नेट टाउ क्या होगा, जीरो होगा। क्यों? क्योंकि सिस्टम इक्विलिब्रियम में ले रहा है, तो किसी भी पॉइंट पे टॉर्क ले लो। तो मैं सी में लूँगा तो दो वेरिएबल एन एक्स और एन वाई गायब हो जाएंगे, तो मुझे सी पे टॉर्क लेने में बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, ठीक है। तो मैं सी पॉइंट पे टॉर्क ले लेता हूँ। तो सी पॉइंट पे टॉर्क लेते सबको आता है टॉर्क लेने, तो torque at the point C must be equal to zero. और ऐसा तभी हो सकता है जब इस रॉड पे लगने वाले T sine T sine thirty का टॉर्क एट्टी और ट्वेंटी के टॉर्क को बैलेंस करते हैं। टॉर्क कैसे लेते हैं, force multiplied by perpendicular distance. तो साइन थर्टी और परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना है, सिक्सटी। इसका टॉर्क देखोगे, इसका टॉर्क देखोगे आर क्रॉस एफ से, torque is equal to R cross F, ठीक है, आर क्रॉस एफ या simply R multiplied by perpendicular distance. R cross F देखोगे तो R cross T, R cross T, ये इसको ऐसे घुमाएगा टी साइन, और ये दोनों ऐसे घुमाएंगे। कुल मिला के ये इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमाएगा और ये दोनों अस्सी न्यूटन और बीस न्यूटन इसको क्लॉकवाइज घुमाएंगे। तो कुल मिला के कहीं नहीं घूम रहा और रॉड का पूरा का पूरा रॉड इक्विलिब्रियम में है। बात आ रहा समझ में? तो अगर ये पूरा का पूरा रॉड इक्विलिब्रियम में है तो बीस न्यूटन का टॉर्क, तो twenty force multiplied by perpendicular distance fifty must be balance by eighty multiplied by hundred, ठीक है। तो टी साइन एक देखो ये जीरो एक जीरो एक जीरो ये पूरा ख़त्म हो गया, और यहाँ से टी बाई टू बचा और ये मल्टीप्लाइड बाई सिक्स बचा और ये बचा हंड्रेड और प्लस ये एट हंड्रेड, ठीक है। तो ये आ जाएगा थ्री टाइम्स इसे कट गया तो टी और मल्टीप्लाइड बाई थ्री और ये आ जाएगा नाइन हंड्रेड, मतलब टी की जो वैल्यू आ जाएगी tension T that is three hundred newton. ये फाइनल सोल्यूशन आ जाएगा। तो I hope कि ये प्रॉब्लम आपको समझ में आ गया होगा। तो ये बहुत आसान सवाल था, इक्विलिब्रियम का क्वेश्चन था। Thanks for watching this video, bye bye. P D F देख लेना, डाउनलोड कर लेना बच्चों।